नमस्कार मित्रांनो, Vaishali ki recipe में आपका स्वागत है। आज हम pani puri की खट्टी मीठी और तीखी चटनी देखेंगे। तो ये मीठी चटनी देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी देखिए कितनी बढ़िया से आई है। साथ ही हम हरे पुदीने की चटनी बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर डालेंगे हम एक मुट्ठी हरा धनिया, साथ ही इसमें डालेंगे एक मुट्ठी पुदीना। तो पुदीना को हमने अच्छे से धो कर लिया है। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने पुदीने के साथ दो तीन लहसुन की कलियाँ डाली है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर डालेंगे दो हरी मिर्च। आप हरी मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं, तीखा अपने मनपसंद से रख सकते हैं। साथ ही थोड़ा सा पानी डाल के इसे बढ़िया से पीस लेंगे, एकदम स्मूथ पीसना है हमें। ये देखिए, इस तरह से हमने चटनी को पीस लिया है। जैसे ठेले वाले भैया तीखा पानी बनाते हैं, बस उसी तरह से हम इस तीखा पानी बनाएंगे। तो इसे हम छान कर लेंगे। आप इसे बिना छाने भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इसे छान लिया है। आपका चॉइस है, आप इसे बिना छाने भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से हम पानी को छान लेते हैं। अब ये देखिए, इस तरह से पेस्ट बचा है, इसमें हम और पानी डालेंगे और इसे फिर से इसे छान लेंगे। इस तरह से पेस्ट को हमें छान कर लेना है और पेस्ट बचे हुए पेस्ट में फिर से पानी डाल के दो तीन बार ये प्रोसेस करेंगे, ताकि इसमें जो भी पुदीना हरा धनिया का फ्लेवर है वो सारा नीचे पानी में आ जाएगा और हमें तीखा पानी मिल जाएगा। ये देखिए, मैंने इसी तरह से प्रोसेस की है दो तीन बार। आप चाहे तो इसमें इसी तरह से और पानी डालकर इस पानी को बढ़ा सकते हैं। देखिए, इसका कलर एकदम लाइट हो चुका है। पहला डार्क ग्रीन था, अब डार्क एकदम लाइट हो गया, लाइट ग्रीन हो गया। तो इसे हमने अच्छी तरह से निचोड़ कर लिया है। तो इस पेस्ट को रख देंगे साइड में। अब इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा का पाउडर है। अब इसमें ऐड करेंगे सेंधा नमक। तो सेंधा नमक आप अपने चॉइस से डालिएगा, जितना आपको ज़रूरत है। यहाँ पर हमने आधा टेबलस्पून डाला है। साथ ही इसमें डाला है आधा टेबलस्पून pani puri मसाला, आधा टेबलस्पून चाट मसाला और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। pani puri मसाला मार्केट में इजीली मिल जाता है। तो ये देखिए, हमारा तीखा पानी तैयार है। चलिए हम इसे टेस्ट करते हैं।
टेस्ट करके हमने इसे चेक किया है तो एकदम बढ़िया से बना है, एकदम परफेक्ट। तो कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट आई इस पानी की। तो ये देखिए हमारा तीखा पानी तैयार है। आप इसके ऊपर बूंदी भी डाल सकते हैं ताकि इसका लुक और भी बढ़िया आ जाए। तो चलिए हम मीठा पानी बनाते हैं। तो मीठा पानी बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक पैन रखा है। पैन में हमने आधा कप पानी डाला है। अब गैस की फ्लेम ऑन की है। अब इसमें डालेंगे आधा कप चिंच। इसे इमली भी बोला जाता है। तो इमली को हमें पानी में डालना है, पहले से भिगोने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब आधा कप यहाँ पर हमने गुड़ लिया है। इस तरह से गुड़ की क्यूब है। तो दोनों को हमें साथ में पकाना है। तो मीडियम हीट पर जब तक गुड़ मेल्ट नहीं होता है तब तक हम इसे पकाएंगे। तब तक इमली भी अच्छी तरह से पक जाएगी। हमें गुड़ और इमली को भिगोने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इस तरह से हम मीठा पानी बनाएंगे ना, खट्टा मीठा तो बहुत बढ़िया से बनता है और गाढ़ापन भी बहुत बढ़िया से आ जाता है। गाढ़ी चटनी, जिनको इमली की गाढ़ी चटनी पसंद है वो इस तरह बना सकते हैं। तो ये देखिए गुड़ बढ़िया से मेल्ट हो चुका है। अब गैस की फ्लेम हमने एकदम लो की है। अब इसे हम मैश करेंगे। तो आप इसे मैशर से मैश कर सकते हैं। जितना भी इमली का पल्प है वो सारा निकलना चाहिए। तो मैंने इस तरह से चम्मच से इसे मैश किया है। इमली अच्छे से पक चुकी है, इजीली इसका पल्प अलग होता है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसे मैश करके इसका सारा पल्प अलग किया है। आप कोई भी कटोरे से इसे मैश कर सकते हैं या फिर मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे मैश किया है। अब गैस की फ्लेम बंद करेंगे और इसे छान लेंगे। तो आप छानने के लिए बड़ी छलनी का यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास छोटी वाली थी, मैंने वही यूज़ की है। तो सारा पानी हम छान कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें पानी बहुत ज़्यादा गर्म है तो धीरे धीरे इसे छानना है। चम्मच से हम इसे प्रेस करके सारा पानी निचोड़ लेंगे। हमें इस इमली को फिर से पकाना है। तो इस तरह से इसका सारा पानी निकालेंगे। ये देखिए इसका सारा पानी निकाला है। बचा हुआ इमली का पल्प है वो फिर से हम पैन में डालेंगे और फिर से हमें आधा कप पानी यूज़ करना है और इसे फिर से पकाएंगे हम। लो हीट पर अच्छे से पकाएंगे। अगर आपको गुड़ की कमी ल, कम लगे गुड़ तो फिर से इसमें गुड़ डाल सकते हैं।
गुड़ डाल के इसे फिर से पका सकते हैं। ये देखिए, इमली फिर से पक चुकी है। इसे फिर से मैश करना है इसी तरह से। ये प्रोसेस हमें दो तीन बार करनी है। जितना भी इमली में फ्लेवर है खट्टा, तब तक हमें इस तरह से इसे पका कर इसका सारा पल्प अलग करना है। तो इसे हम फिर से छान लेते हैं। ये देखिए इस तरह से कितना ज़्यादा पल्प निकला है। इसी से हमारी इमली की चटनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है और इस चटनी का कलर भी एकदम नेचुरल आ जाता है, ताकि इसमें गुड़ जो डाला था हमने, गुड़ का बहुत बढ़िया से कलर आ जाता है। चलिए इसी तरह से दो तीन बार हम इमली को पकाते हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर सेंधा नमक यूज़ किया है। सभी मसाले को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो इसी तरह से हमें सभी मसाले को मिक्स करना है। आप इसमें तीखा नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि हमें पहले से हरी चटनी में तीखा डाला है। ये देखिए pani puri ka teekha और मीठा पानी बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, pani puri का खट्टा मीठा पानी बनाकर देखिएगा, तीखा कितना बढ़िया से बना है।